Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 9 जनवरी 2024 और 9 जनवरी 2024 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकती हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जामों में आप Current Affairs से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चन का आंसर बहुत आसानी से दे पाएंगे। तो चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, प्रारंभिक आपदा चेतावनी के लिए राहतवाड़ी केंद्र का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? In which state was Rahatwani Kendra inaugurated for early disaster warning? First option है बिहार, सेकंड ऑप्शन है उत्तराखंड, थर्ड ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, फोर्थ ऑप्शन है मध्य प्रदेश। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, प्रारंभिक आपदा चेतावनी के लिए राहतवाड़ी केंद्र का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number C, Uttar Pradesh में। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य के मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा ने प्रारंभिक आपदा चेतावनी के लिए एक वेधशाला राहतवाड़ी केंद्र का उद्घाटन किया है। इसका उद्देश्य प्रारंभिक आपदा चेतावनी देना, भविष्यवाणी करना, समय पर राहत वितरण सुनिश्चित करना और पीड़ितों को मुआवजे का सीधा लाभ हस्तांतरण सुनिश्चित करना है। इसे लखनऊ के लालबाग क्षेत्र में स्थापित किया गया है, जहां छह कर्मियों की एक टीम काम कर रही है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, पीएलआई मंजूरी प्राप्त करने वाली पहली भारतीय ईवी कंपनी कौन सी बनी है? Which has become the first Indian EV company to receive PLI approval? First option है हीरो इलेक्ट्रिक, सेकेंड ऑप्शन है महिंद्रा इलेक्ट्रिक, थर्ड ऑप्शन है ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक या फोर्थ ऑप्शन है ओला इलेक्ट्रिक। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number D Ola electric. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारत के इलेक्ट्रिक वाहन परिदृश्य में अभूतपूर्व विकास देखा जा रहा है, क्योंकि आईपीओ से जुड़ी electric scooter company Ola electric ने सरकार की प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव योजना के लिए यात्रा हासिल कर ली है। यह उपलब्धि ओला इलेक्ट्रिक को टिकाऊ परिवहन की दिशा में एक बहुत खिलाड़ी के रूप में स्थापित करती है। ईटी ऑटो की एक हालिया रिपोर्ट में यह खुलासा किया गया कि ओला इलेक्ट्रिक ने पीएलआई योजना में उल्लेखित कड़े पात्रता मानदंडों को सफलतापूर्वक पूरा किया है, जिसमें उसके इलेक्ट्रिक वाहनों में न्यूनतम 50% घरेलू मूल्यवर्धन शामिल है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में किस वन्यजीव अभयारण्य को शामिल किया गया है? Which wildlife sanctuary was recently included in the Swadesh Darshan 2.0 scheme? First option है कोडागढ़ वन्यजीव अभयारण्य, सेकेंड ऑप्शन है सुनाबेड़ा वन्यजीव अभयारण्य, थर्ड ऑप्शन है हदागढ़ वन्यजीव अभयारण्य या फोर्थ ऑप्शन है डेब्रीगढ़ वन्यजीव अभयारण्य। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी डेब्रीगढ़ वन्यजीव अभयारण्य। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। पर्यटन मंत्रालय ने डेबरीगढ़ वन्यजीव अभयारण्य को स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में शामिल किया है। स्वदेश दर्शन कार्यक्रम भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा साल 2015 में शुरू किया गया था, जो 100% केंद्रीय फंड की योजना है। डेबरीगढ़ वन्यजीव अभयारण्य उड़ीसा के बरगढ़ जिले में हीराकुंड बांध के पास स्थित है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है friends, I S C C plus certification हासिल करने वाली पहली कंपनी कौन बनी है? Who has become the first company to achieve I S C C plus certification? First option है श्रीराम केमिकल, सेकेंड ऑप्शन है रिलायंस इंडस्ट्री, थर्ड ऑप्शन है अडानी ग्रुप या फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइएगा दोस्तों I S C C plus certification हासिल करने वाली पहली कंपनी कौन बनी है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, Reliance Industry बन गई है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड की जामनगर रिफाइनरी ने आईएससीसी प्लस प्रमाणित रासायनिक रूप से पुनर्नवीनीकरण पॉलीमर का उत्पादन करने वाली भारत की पहली रिफाइनरी बन गई है। गुजरात राज्य में स्थित आरआईएल की जामनगर रिफाइनरी अब आईएससीसी प्लस प्रमाणित हो गई है। आईएससीसी प्लस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक मान्यता प्राप्त प्रमाणन है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, किस राज्य सरकार ने वृद्धावस्था पेंशन के लिए आयु सीमा 60 वर्ष से घटाकर 50 वर्ष कर दी है? Which state government has reduced the age limit for old age pension from 60 year to 50 years? First option है झारखंड, सेकंड ऑप्शन है छत्तीसगढ़, थर्ड ऑप्शन है तेलंगाना या फोर्थ ऑप्शन है आंध्र प्रदेश। बताइएगा दोस्तों, किस राज्य सरकार ने वृद्धावस्था पेंशन के लिए आयु सीमा 60 वर्ष से घटाकर 50 वर्ष कर दी है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, झारखंड ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। सामाजिक सुरक्षा बढ़ाने और हाशिया पर रहने वाले समुदायों के सामने आने वाली चुनौतियों का समाधान करने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने वृद्धावस्था पेंशन के लिए योग्यता आयु में कमी की घोषणा की है। यह निर्णय मुख्य रूप से आदिवासियों और दलितों को लक्षित करता है। आयु सीमा 60 से घटाकर 50 वर्ष कर दी गई है। इस साहसिक पहल का उद्देश्य इन समुदायों के सामने आने वाली विशिष्ट चुनौतियों को स्वीकार करते हुए आबादी के एक बड़े हिस्से को वित्तीय सहायता प्राप्त करना है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किसे हाल ही में एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Who recently got M S Swaminathan, who was awarded the Swaminathan award? First option है लाल कृष्ण आडवाणी, सेकंड ऑप्शन है एस जयशंकर, थर्ड ऑप्शन है बी आर कंबोज या फोर्थ ऑप्शन है अरुण सिन्हा।
बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, B R Kamboj. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। चौधरी चरण सिंह की हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर बी आर कंबोज को कृषि विज्ञान के क्षेत्र में एक वैज्ञानिक और विस्तार विशेषज्ञ के रूप में उनके काम की मान्यता के लिए प्रतिष्ठित एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कर्नाटक के राज्यपाल थावर सिंह गहलोत ने मध्य प्रदेश के ग्वालियर में राजमाता विजया राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय में वन हेल्थ वन वर्ल्ड पर आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में यह पुरस्कार प्रदान किया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, पावर ग्रिड कॉरपोरेशन के नए अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new chairman and managing director of Power Grid Corporation? First option है अजय मोहन, सेकंड ऑप्शन है रविंद्र कुमार त्यागी, थर्ड ऑप्शन है राहुल उपाध्याय या फोर्थ ऑप्शन है श्रीकांत कांदीगुप्पा। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, पावर ग्रिड कॉरपोरेशन के नए अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, Ravindra Kumar Tyagi ji को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। सार्वजनिक क्षेत्र की महारत्न company Power Grid Corporation of India Limited ने रविंद्र कुमार त्यागी को अपना नया अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक नियुक्त किया है। इससे पहले वे कंपनी के निर्देशक के रूप में कार्यरत थे। रविंद्र कुमार त्यागी श्रीकांत कांदीकुप्पा का स्थान लेंगे। त्यागी के पास विद्युत क्षेत्र के अग्रणी सीपीएसयू में विभिन्न पदों पर 33 वर्ष से अधिक समय तक कार्य करने अनुभव है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किसने हाल ही में जनरल ऑफिसर कमांडिंग के रूप में चेतक कोर की कमान संभाली है? Who recently took command of Chetak Corps as general officer commanding? First option है नागेंद्र सिंह जी ने, सेकेंड ऑप्शन है विजय वर्मा जी ने, थर्ड ऑप्शन है अतुल कुमार ने या फोर्थ ऑप्शन है संजीव राय ने।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Nagendra Singh ji ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को देख लेते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल नागेंद्र सिंह ने हाल ही में चौंतीसवें जनरल ऑफिसर कमांडिंग के रूप में चेतक कोर की कमान संभाली है। उन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल संजीव राय का स्थान लिया है, जो चेतक कोर में एक वर्ष से अधिक के कार्यकाल के बाद 31 दिसंबर 2023 को रिटायर हुए। जनरल सिंह को उन्नीस सौ नवासी में पंजाब रेजिमेंट में नियुक्त किया गया था और वह भारतीय सैन्य अकादमी देहरादून के पूर्व छात्र हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है। National bird day is celebrated on. First option है 2 जनवरी को, सेकंड ऑप्शन है 3 जनवरी को, थर्ड ऑप्शन है 4 जनवरी को या फोर्थ ऑप्शन है 5 जनवरी को। बताइएगा दोस्तों, राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी 5 जनवरी को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। पारिस्थितिकीय तंत्र में छोटे ट्विस्ट के मूल्य के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए 5 जनवरी को राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है। एवियन कल्याण गठबंधन जो वित्तीय लाभ या मानव मनोरंजन के लिए पकड़े गए या कैद में पैदा किए गए पक्षियों के लिए जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए कड़ी मेहनत करता है, इस पहल के पीछे है। यह विशेष दिन इसीलिए चुना गया क्योंकि 5 जनवरी वार्षिक क्रिसमस बर्ड काउंट का दिन भी होता है। यह वार्षिक राष्ट्रीय अवकाश काफ़ी समय से संयुक्त राज्य अमेरिका में मनाया जाता रहा है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में पीएम विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? Which union territory has recently become the first to implement PM Vishwakarma Yojana? First option है चंडीगढ़, सेकंड ऑप्शन है न्यू दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है जम्मू एंड कश्मीर या फोर्थ ऑप्शन है पुदुचेरी। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, Jammu and Kashmir. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। जम्मू और कश्मीर ने पीएम विश्वकर्मा योजना को लागू करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बनकर कारीगरों और शिल्पकारों के अपने जीवंत समुदाय को सशक्त बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। सितंबर 2023 में केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई इस पहल का उद्देश्य भारत की सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित और समृद्ध करने में इस कुशल व्यक्तियों की महत्वपूर्ण भूमिका को ऊपर उठाना और पहचानना है। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर क्लास अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।